किसान साथियों नमस्कार। एक ऐसी खेती जो कि बम्पर पैदावार दे और उसमें खर्च कम आए, तुरई। तुरई एक ऐसी फसल है जिसकी अगर खेती किसान बंधु करते हैं बहुत अच्छा उसका रेट बाजार भाव मिलता है और बहुत अच्छी इनकम उससे जनरेट करते हैं। फलन उसकी ज़बरदस्त होती है अगर आपने अच्छी सीड का चुनाव कर लिया तो। चाहे आपको मचान विधि से लगाना हो या फिर दीवार बना करके लगाना हो या फिर समतल भूमि पर लगाना हो, सब में ये बेस्ट खेती है। इससे बेस्ट हमको और दूसरा कोई सब्जी वर्गीय फसल नज़र नहीं आता जो कि इतने कम खर्चों में हो जाए। अब सीड आप अपने हिसाब से ही चुनाव करेंगे क्योंकि हर एरिया में अलग-अलग सीड प्रचलित में होता है, हर मार्केट की अलग-अलग डिमांड होती है, तो इसलिए सीड आप अपने हिसाब से चलेंगे। चाहे सीड कोई भी हो, सबसे जो समस्या का सामना किसान को करना पड़ता है उसके जर्मिनेशन में, तो सबसे पहले उसकी जर्मिनेशन की ही बात कर लेते हैं कि तुरई के बीज की को जर्मिनेट कैसे करें। तुरई के बीज जर्मिनेट करने का काफ़ी टफ कंडीशन होता है किसान बंधु के लिए। वो जितना जल्दी नेनुआ जर्मिनेट हो जाएगा, जितनी जल्दी आपको खीरे जर्मिनेट हो जाएंगे, जितना जल्दी करेला जर्मिनेट हो जाएगा, वो उतना जल्दी जर्मिनेट नहीं होता है, उसमें थोड़ा समय लगता है। तो आप सबसे पहले तुरई के बीज को चार दिन तक फुला करके रखें, पानी में भिगो करके रखें, उसमें एमी स्टार की हल्की मात्रा मिला दें। चार दिन तक भिगो करके रखने के पश्चात उसको निकालें और प्लास्टिक, एक जो प्लास्टिक का छोटा सा जो बैग आता है, छोटा सा जो पाउच आता है प्लास्टिक की, उसमें उसको रख के उसको सील पैक कर दें ताकि उसमें एयर कहीं से भी नहीं घुसे। और आप उसको कहाँ पे रखेंगे, किसी कंबल में लपेट करके, किसी भी कंबल में लपेट करके उसको आप रख दें ताकि उसमें हीट बनी रहे। या फिर अगर हो सके, संभव हो तो उसको दिन में ले जाके धूप में रख दें उस कंबल को, या अगर आपके घर में ब्लोअर चलता हो तो वो ब्लोअर के सामने रख दें। ये एक तरीका है जिससे आप पूरी बीज को, सीड को जर्मिनेट कर सकते हैं। चार पाँच दिन बाद निकाल के देखेंगे तो पूरी सीड आपकी जर्मिनेट हो गई होगी। अगर ये तरीका आप नहीं कर सकते हैं तो आप, आपको एक देहाती तरीका, सिंपल तरीका बताता हूँ। चार दिन फुलाने के पश्चात इसको गठरी में बांधें, गठरी में बांधें इसको, और गठरी में बांध करके अलाव हर जगह पे जलता है गांव में, जिसको, जिस पे लोग आग सेकते हैं, अलाव के नीचे मिट्टी खोदें और उसके नीचे उसको रख के और उस पर रोज़ अलाव लगाएं। चार से पाँच दिन तक आप छोड़ दें, आपकी जो सीड है सभी जर्मिनेट हो गए होंगे। हाँ, इसमें एक काम जरूर करें, जब आप सीड को अच्छे तरीके से आप कॉटन में लपेट करके ही उसके नीचे दबाएं। कॉटन में अच्छे तरीके से लपेट के फिर से इसको पानी में भिगो दें, पानी डाल करके, और आप जो मिट्टी उसमें से निकाले हैं उस मिट्टी को जब भरें तो उस पर भी पानी डालते रहें, मतलब वो नमी में सराबोर होना चाहिए। इससे होगा क्या, जब ऊपर अलाव जलेंगे ना तो नीचे उसकी हीट बीज तक जाएगी और ना वो ज़्यादा ज़्यादा होगी ना ज़्यादा कम होंगे और सीड निकलने में ज़्यादा आसानी होगी। इस तरीके से आप बीज को जमा सकते हैं। उसके पश्चात आप जैसे नेनुए की खेती करते हैं वैसे ही इसको भी लगाएं। इसमें भी बहुत कम आपको बेसल डोजेज की ज़रूरत पड़ती है, चाहे यूरिया, डीएपी या फिर पोटेशियम हो गया, ये बहुत कम लगता है। आप जितना दूसरे सब्जी वर्गीय फसलों में देते हैं उसकी एक चौथाई आप इसमें डालें। अगर मिट्टी की तैयारी करें, वो भी खेत अगर ताकतवर हो तो आप नहीं डालें उसमें कोई भी खाद। आप खाद कब डालें? जब आप खेत में बीज लगाएं, जर्मिनेट हो जाए, जब आपके पौधे कम से कम दो चार पत्तियों के हो जाए, तब उसके अगल बगल आप खाद डालें। और खाद भी डालें तो थोड़ा उसको पौधे से डिस्टेंस पे रखें। अगर रासायनिक खाद डाल रहे हैं तो कम से कम डेढ़ फीट की दूरी रखें, डेढ़ से दो फीट की। और अगर जैविक खाद डाल रहे हैं तो आप जड़ों के आसपास भी डाल सकते हैं। ज़्यादा जैविक खाद का ही प्रयोग करें, ये बहुत बढ़िया मार्केट में जो बढ़िया जैविक या फिर चारे वाली आपके पास खाद हो, वर्मी कंपोस्ट हो, उसका प्रयोग आप ज़्यादा से ज़्यादा करें। ये जितना ज़्यादा आप जैविक खाद इसके जड़ों के पास रखेंगे उतना बढ़िया ये ग्रो करता है और उतनी ज़्यादा इसकी फलन होती है। गुच्छों में इसकी फलन होती है, आप डिस्प्ले पर भी देख सकते हैं, बहुत बढ़िया इसकी फलन होती है और इसका रेट कभी मार्केट में डाउन नहीं होता तुरई का। तुरई आप अभी लगाएंगे फरवरी मार्च से लेकर के ये आपको फलन देगी आप अगस्त तक, अगस्त के बाद भी कई सितंबर तक भी फलन देती है अगर ठीक तरीके से आपने खेती की है तो। तुरई में कीट कौन कौन से आते हैं? तुरई में कीड़े की अगर बात करें तो इसमें ज़्यादा कीट नहीं आते। वहीं एक आपको पत्ते खाने वाले लाल भृंग आएंगे रेड कलर के, जो लगाते के साथ ही वो आने शुरू हो जाते हैं किसी भी सब्जी वर्गीय फसल में। उसके लिए आप हमेशा इमिडाक्लोप्रिड रखें। एक इमिडाक्लोप्रिड से आप पूरी फसल इसकी कभी-कभी स्प्रे करते रहेंगे तो वही आपकी पूरी फसल काट देगा। इमिडाक्लोप्रिड, सिर्फ आपको इमिडाक्लोप्रिड रखना है। वो क्यों? क्योंकि वो लाल भृंग को भी ख़त्म करेगा। और इसमें एक और कीड़े आते हैं, वो होते हैं लीफ माइनर, यानी कि सुरंगी कीट जिसको बोलते हैं, पत्तों के बीच में सुरंग बना करके चलते हैं। तो नेनुआ और तुरई दो ऐसी फसल है जिसमें आप सिर्फ और सिर्फ इमिडाक्लोप्रिड रख के ही आप पूरे सीजन उसकी वहीं स्प्रे करके दूसरी इंसेक्टिसाइड की आपको ज़रूरत ही नहीं पड़ेगी। तो ये रही तुरई से संबंधित कुछ जानकारी। अगर और भी कोई आपको नॉलेज चाहिए, जानकारी चाहिए तो कमेंट में ज़रूर बताएं। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।